हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। और ये पायल देखो, पायल गंदी गंदी सी हो गई थी, तो इसको हम सोच रहे थे अच्छे से साफ़ कर लें, तो उसके लिए हमने एक नई ट्रिक से ये पायल को साफ़ किया है। तो कैसे साफ़ करेंगे यही हम आप लोगों के साथ आज शेयर करेंगे। और बहुत ही अच्छी सी चमक के साथ में ये जो है पायल साफ़ हो जाएंगी, एकदम नई जैसी हो जाएंगी। तो इस तरीके से ये देखिए ऐसी लग रही हैं अभी। तो इसके लिए हमें क्या करना है, लेना है थोड़ा सा पानी। ये पानी हमने उबलने के लिए रख दिया था और इसको उबाल लेना है अच्छे से। और उसके बाद में इसमें डालना है थोड़ा सा सर्फ। सर्फ जो कपड़ा धोने वाला होता है, जो जिससे हम लोग कपड़ा धोते हैं, तो वो वाला सर्फ डाल देना है। इसमें हमने डाल दिया सर्फ। उसके बाद में हम डाल देंगे जो पायल हमने ली है, तो वो पायल हम डाल देंगे। इसको थोड़ी देर के लिए, दो मिनट के लिए ऐसे ही खौलने देंगे, अच्छे से खौलने देंगे। पहले तो क्या होता था, चूल्हा जब जैसे जलता था, खाना बनाते थे तो चूल्हा जलता था, तो चूल्हे में रख देते थे बर्तन में और ये सर्फ डाल के बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाती थी। लेकिन इसमें क्या है, गैस में ही पकाना पड़ेगा, इसको अच्छे से उबालना पड़ेगा। उसके बाद में क्या करना है, ये ज़रूरी ट्रिक है, अगर इसको इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही अच्छे से आपकी पायल एकदम सफ़ेद हो जाएगी। देखिए जैसे ही नींबू हमने डाला, नी, एक नींबू लेना है, उसको निचोड़ देना है। और जैसे ही इसमें नींबू डाला तो देखिए एकदम सारा मैल छूट गया, जितना भी इसमें मैल था पायल में। बस बाद में क्या है, हल्का सा ब्रश लगाने की ज़रूरत है और ये अच्छे से अपने आप साफ़ हो जाएंगे। देखिए कितना सारा कोयला निकला है पायल में से, क्योंकि चांदी भी काली हो पड़ जाती है और जैसे बाहर की गंदगी भी आ जाती है, धूल मिट्टी, तो ये सारा कुछ जो भी इसमें मैल था सारा छोड़ दिया है। तो देखिए, और अच्छे से इसको हमने पाँच से सात मिनट के लिए खोलने दिया था, अच्छे से खोल गया और इसको छोड़ दिया था हमने। धीर एकदम धीमी आंच करके छोड़ दें। और पानी देखना है कि पानी सही से है कि नहीं है, नहीं तो जल जाए। तो इसको या तो सामने रख के करना है, अगर छोड़ना है थोड़ी देर के लिए, दो चार मिनट के लिए, तो इसको इसमें पानी अच्छे से डाल देना है। और उसके बाद में देखिए ये पायल हमारी अच्छे से सारा मैल नीचे बैठ गया है और पायल साफ़ हो गई। हल्का सा जब जैसे हल्का सा ठंडा हो जाए, उसके बाद में गुनगुनी जब तक रहें, ये पानी गुनगुना हो तब तक ही, तभी इनको साफ़ करने लेना है, क्योंकि ठंडी हो जाने के बाद में फिर थोड़ा बहुत जो मैल हल्का सा बचा है वो भी जम जाएगा, तो इसलिए जो है गुनगुना पानी रहे तभी साफ़ कर लेना है। देखिए कितना काला निकला, कितना बहुत ज़्यादा काला ये पायल हो गई थी। और इसमें अब क्या करना है, हल्का सा ब्रश लगा देना है, कुछ भी ज़्यादा नहीं करना है, बस हल्का सा इस तरीके से फैला के पायल को और हल्का सा ब्रश लगा देना है।
और पायल अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। इसी तरीके से चांदी के कोई भी बर्तन है या जैसे कुछ भी है, कोई भी चीज़ है, पेटी वगैरह पहनते हैं, कुछ भी है आपके पास, तो इसी तरीके से साफ़ कर सकते हैं और अच्छे से चमक जाएगी। और इस तरीके से हम हल्का सा ब्रश लगा देंगे। ये हमारा ब्रश अच्छा है तो इससे साफ़ हो जाती है। नहीं है आपके पास सही तो आप लोग जो मंजन करते हैं वो वाला ब्रश कोई खबर ख़राब पड़ा है तो उससे साफ़ कर सकते हैं। देखिए इतना ज़्यादा मैल जम गया है भगोने में। और इसको हमने दोनों तरफ से पायल को अच्छे से रगड़ के साफ़ कर लिया है। और ये, ये देखिए इस तरीके से इतना मैल जो निकला है उसको फेंक देंगे और ये इसी भगोने में डाल के और पायल को अच्छे से धो लेंगे दो तीन बार करके और अच्छे से ये साफ़ हो जाएंगी। और इसी तरीके से कोई भी चीज़ हो जैसे चांदी की, तो इसी तरीके से साफ़ कर सकते हैं। नींबू क्या है, नींबू सफाई करता है बहुत ही अच्छे से। किसी भी चीज़ में को साफ़ करना है, जैसे चाहे तांबे के बर्तन हो चाहे चांदी के हों, तो इनको अच्छे से साफ़ कर सकते हैं नींबू की मदद से। और देखिए कितनी अच्छे से चमक गई हैं पायल। पता है यहाँ पे अंधेरा है इसलिए नहीं आपको दिख रही हैं। बहुत अच्छे से एकदम सफ़ेद निकल आई हैं, जैसे नई होती हैं, नए तरीके से निकल आई हैं। तो इसी तरीके से आप लोग भी साफ़ कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।